हेलो फ्रेंड स्वागत है आपका छोटी सी रसोई में आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं पित्रों के लिए प्रशाद यानि की शराद की थाली शराद के वक्त हमें बहुत कुछ बनाना होता है और कई बार हमारे पास टाइम नहीं होता है उतना तो आज हम आपके साथ यहीं शेयर करने वाले हैं कि क्या बनाए और कैसे बनाए पित्रों प्रशाद में खीर और पूरी जरूर बनता है सबसे पहले हम खीर बनने के लिए रखेंगे और बनाएंगे बहुत ही आसान तरीके से खीर बनाने के लिए मैंने एक कटोरी चावल लिए है जिनने मैं अच्छे से धुल कर कुकर में एक सीटी लगाऊंगी तीन कटोरी पानी के साथ दूसरे कुकर में साथ ही आलू रख देंगे उबालने के लिए सबजी के लिए एक सबजी हम बनाएंगे पंकिन यानि की कद्दू की कद्दू हमारा सौफ्ट है ये देखने के लिए हम थोड़ा सा नाकून से काट कर देखेंगे अगर हमारा चिलका बहुत आसानी से निकल जाता है तो हम इसे चिलके के साथ ही बनाएंगे और अगर नहीं निकलता है तो हम इसे छील कर बनाएंगे इसके बीच की निकाल लेने है और बारिक बारिक काट लेना है सबजी कटकर हो गई है हमारी तयार अभी मैं लगाऊंगी तड़का तड़का लगाने के लिए मैंने सरसो के तेल का इस्तेमाल किया है और सरसो के तेल में थोड़ा कच्छे पन की स्मेल आती है उसके लिए मैं यहाँ डालूँगी चुटकी भर नमक और फिर डालूँगी चीरा दो लाल मिर्च और मेथी दाना मेथी दाने के बाद तेज पत्ता और थोड़ा सा हींग हींग के बाद मैं एड करूँगी टमाटर मैंने एक केजी पमकिन के लिए दो मीडियम साइज के टमाटर लिये है उसके बाद एड करेंगे हल्दी पाउडर, मिर्च पाउडर और धनिया पाउडर टमाटर हमारे अच्छे से पके हैं तेल छोड़ना शुरू कर दिया है, अब मैं इसमें एड करूँगी अपना पमकिन और नमक डालूँगी स्वादा नुसाइज माना जाता है कि श्राद में पमकिन बनाना अच्छा होता है इसलिए कोशिश करें कि पमकिन जरूर बनाएं और ये बनाने में भी बहुत मुश्किल नहीं होता अब हम एड करेंगे इसमें पानी, मैंने यहाँ पर एक कटोरी पानी लिया है अब हम इसे ढख कर पकने के लिए छोड़ देंगे और फ्लीम रखेंगे लो तब तक हम तयार करेंगे दूसरी सबजी, मैंने इसमें एक चमस लिया है घीए आप चाहें तो रिफाइंड या सर्चो का तेल भी ले सकते हैं आधा चमस लिया है जीरा और थोड़ा सा लिया है हीं इनको अच्छे से भूनने के बाद मैं इसमें एड करूँगी टमाटा यहाँ पर मैंने एक बड़ा टमाटा लिया है और इसमें दो डालेंगे हमारे मिर्च काटके उसके बाद एड करूँगे आधा चमस हल्दी पाउडर आधा चमस मिच पाउडर और नमक स्वादा अनुसार अच्छे से मिक्स करने के बाद हम पकने के लिए थोड़ा सा डालेंगे इसमें पानी पानी मैंने यहाँ पर आधा कप लिया है जब हमारे टमाटर अच्छे से गल जाएं और पानी भी पूरी तरह से सूख जाएगा मसाला तेल चोड़ने लगेगा तब हम इसमें एड करेंगे आलू जो हमने पहले ही बॉइल करके रख लिये थे आलू को अच्छे से मिक्स करके और भूनने के बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी कसूरी में थी एक चमस धनिया पाउडर और आधा निम्बू का रस हमारी आलू की सूखी सबजी तयार हो गई है अभी हम आलू की ग्रेवी वाली सबजी बनाएंगे उसके लिए दूसरे पैन में मिलूंगी थोड़ा सा सर्जो का तेल सेम प्रोसीजर थोड़ी सी डालेंगे उसमें नमक और अच्छे से पकाएंगे फिर एट करूँगी दो लाल मिर्श और आदा चमस धनिया साबुत धनिय से आलू की सबजी में बहुत अच्छा टेस्ट आता है अगर आपके पस ट्रमाटर भी नहीं है तब भी आप ये साबुत धनिय से तड़का लगा कर एक बार ट्राइज जरूर करें उसके बाद मैंन इसमें वो भी एड करेंगे तब तक हमारी कासी फल की सबजी आल्मोस्ट पक कर तयार हो गई है अब हम इसमें एड करेंगे थोड़ा सा गोड़ मैंने यहां पर 50 ग्राम गोड़ लिया है और इसको ढखकर और थोड़ी दिर पकने देंगे आलू की सबजी में दो उबाल आ इसमें तीन से चार मिनट लगें हैं गरम मसाला एड करके हम गैस को बंद कर देंगे अलू की दोनों सबसें हमारी बंद कर तयार हैं हम अपनी खीर पर हमने चावल पहले उबाल लिये थे अब इनको थोड़ा सा मैश कर लेंगे क्योंकि खीर में दूद अलग और चावल अल जालनी है क्योंकि वह बहुत जल्दी पक जाते हैं अब अड़ करेंगे इसमें वन लिटर दूद आदा चमच हम इसमें एड़ करेंगे इलाइची पॉडर और गरम होने के बाद दूद को हम इसमें एड़ करेंगे अपने चावल अच्छे से मिक्स करके हम इसे सिमाज पर पकने के लिए छोड़ देंगे, 10 से 15 मिनट के लिए, तब तक हम अपनी पूरियों के लिए आटा देयार करेंगे, आटे में मैंने थोड़ा सा डाला है नमक, थोड़ा सा हींग और थोड़ा सा अजवायन, जिससे हैं डाइजस्ट होने में प्रॉब्लम नहीं होगी, और एक चमस डालूंगी मैं घी, इससे पूरियां बहुत ही सॉफ्ट बनेंगी, आटा हमारा जितना अच्छे से गुंदा होगा, उतना ही हमारी पूरियां सॉफ्ट बनेंगी, फूली-फूली, आटे को हम ढाकी रख देंगे, 3-4 मिनट के लिए, तब तक देख लेते हैं हम अपन अभी देख लेते हैं हम अपनी कासी फल की सबजी को, जिसको हमने सिमाज पर छोड़ दिया था, पकने के लिए हमारी पककर तयार है, अब हम इसमें एड़ करेंगे, आधा नीबुका रस, एक चमच, धनिय वाउडर, और थोड़ा सा गरम मसाला, अगर हम कासी फल की सबजी में गोड और खटा पहले ही डाल देते हैं, तो उसे पकने में प्राब्लम होती है, अभी हमारा आटा भी तयार हो गया है, अभी हम इसकी बनाएंगे पूरियां, पहले बना लेंगे सारी लोईयां, और फिर बेल कर रख लेंगे, फिर करेंगे हम इने फ्राइ, पूरियों क पिछे से भी पकाने के लिए उधर से भी हमें दबा कर पूरियों को बनाना है, उससे हमारी पूरियां बहुत ही सौफ्ट बनेंगे, पूरियां हमारी डिपेंड करती है, हमारा तेल हमारा कितना गरम है, और हमारा आटा कितना अच्छे से गुंदा हुआ है, सबसे आखिर म मैं बनाऊंगी यहां पर सलाद, सलाद मैं यहां पर खीरा और टमाटर का बनाऊंगी, टमाटर के बीजों को हम पहले से ही निकाल लेंगे और उसके बाद बारिक बारिक काटेंगे अ, कऱ बारिक काटे बार टमाटर, टमाटर के बीजितीत बारिक बादर पर शक्राट कर ond do उसके बीज़र का झाला बारिक कर असके बारिक मकुरिश सलाद हमारा बनकर तयार हो गया है मैं इसमें थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा चाट मसाला एड़ करूंगे तयार हो गई हमारी श्राद की थाली जिसे बनाने में मुझे सिर्फ 45 मिनट लगे हैं और हमने तीन सबजिया तयार की हैं खीर तयार की है और पूरि भी तयार की है श्राद पक्स के सुब अफसर पर आप सभी को आपके पित्रों का आशिरवात प्राप्त हो यही कामना करते हैं और कहते हैं कि श्राद पक्स में दान जरूर करना चाहिए इसलिए पलीज लाइक एंड सस्क्राइब दान करके जरूर जाना आपको हमारी वीडियो कैसी लगी कमेंट्स जरूर करना और वीडियो में अंतक बने रहने के लिए थैंक यू